जै स्री कृष्णा राधे राधे तक तंतर मंत्र असर नहीं करता तो चलिए जानते हैं विस्तार से हल्दी का पौधा अगर घर में आप लगाएं तो निगेटीव इनरजी आती ही नहीं इस पॉधे को घर में गमले में जरूर लगा यह घर में मिटी है तो वहां भी लगा सकते हैं अनार का पौधा घर के उसके लिए परिशान नहीं करती अपराजीता जिसको हम कृष्ण कांता कहते हैं इसका बेल जिसमें ब्लू कलर का पुस्पा आता है इसे लक्ष्मी का स्वरूप मानते हैं और ऐसे घर में जिस घर में ये पौधा होता है आर्थिक समस्याएं धीरे-धीरे समाप्त हो जाती है नारियल का पेड जिसके घर में हो उसके घर में मान समान दिन दूनी राच चोगोनी बढ़ता चला जाता है बस ध्यान में ये रखना है कि आपके घर से उचा ना हो जाए ये फिर वास्तु दोस्त देगा तुलसी का पौधा वैसे तो हिंदू धर में हर किसी के घर में होता है और ये लक्षमी का स्वरूप माना जाता है लेकिन जब भी तुलसी का पौधा लगाएं अपने घर में पूरब उत्तर दिसा में लगाएं दक्षिन दिसा में भूल कर भी ना लगाएं वरनाफ फायदे की जगर नुकसान देगा और आपके जीवन में चारो दिसाओं से परिसानी आईगी नीम का पौधा देखिए नीम का पौधा होना वैसे तो ठीक होता है लेकिन अगर आम का पौधा हो तो आम का पौधा आपके जीवन में परिसानी आलाता है क्योंकि आपके बच्चे तरक्की नहीं कर पाते इसलिए फल वाले पौधे तो भूल कर भी ना इस पेड़ के पास ऐसे पेड़ लगाएं जो सूब हो जैसे की नारियल, नीम, असोग ये पौधे लगाएं बेल वाले पौधे, लताओं वाले पौधे को बेल वाला पौधा कहते हैं इसको आप मुख्य दरवाजे पर लगा सकते हैं लेकिन इस बात का ध्यान रखें कि जो इसका बेल है वो आपके बौण्डरी वाल से ज्यादा उचा ना जाए इस बात का ध्यान रखेंगा और नीचे भी ना जाना चाहिए यानि कि ऊपर की और चड़ते वे तो हो पर बहुत बड़ा ना हो जाए अब देखिए यहाँ पर असोक का पौधा अगर आपके घर में है तो आपके घर के बच्चों का बुद्धी तेज होगा पैसा आता रहेगा असोक कब्रिक्ष जरूर लगाए और इसके साथ ही आउले का पौधा घर में लगाने से बिमारिया नहीं आती है दूसरी तरफ जो बरगत का पीपल का पेड़ होता है भले ही पवित्र पेड़ है लेकिन घर के आसपर ना हो तो अच्छा है वड़ना वास्तु दोस पैदा करता है गेंदे का पौधा जिस घर में गेंदा होता है उस घर का लोगों का ब्रहस्पति खुदबखुद पौधे वाले पौधे हमेशा बुरा ही करता है क्योंकि इसको अच्छा नहीं माना जाता है और यहां तक की बौनसाई प्लांट जिसको हम बौना पौधा कहते हैं नहीं लगाना चाहिए आपकी तरकी को रोग देगा बंस्वृदी नहीं होगी तो घर के मुख्य दरवाज क्रियाय असर करेगी ना जीवन में परिसानिया आएंगी ना ही किसी तरह का कोई दूसमनों का भय होगा नहीं है तो जरूर लगाए और वो भी घर के मुख्य दरवाजे के सामने है लेकिन एक बात याद रखिएगा कि वो जो आख का पौधा है आकड़े का पौधा जिसको हम फिर मिलेंगे वीडियो कर पसंद है तो लाइक कर सब्सक्राइब